Hello everyone and welcome back to our YouTube channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज मैं सिंपल से मिट्टी के दियों को जो है कन्वर्ट करने वाली हूँ डिज़ाइनर दिए में। तो ये दिए जो है आप घर पे बनाकर सिंपल से मिट्टी के दियों से इन दियों को क्रिएट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और इन दियों को जो है सेट में बनाकर आप गिफ्ट भी कर सकते हो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए इन इन टाइप के जो दिए हैं आपको ईजिली जो है मार्केट में अवेलेबल है, मिट्टी के किसी भी दुकान में आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले वाले दिए को जो है मैं ये टेराकोटा चॉक पेंट ले रही हूँ और इससे मैं एक कोट करके मैंने कंप्लीट किया है। अब यहाँ पे मैं थ्री डी आउटलाइनर लेकर बाहर के साइड में मैंने एक सिंपल सा डिज़ाइन बनाया था और इस तरीके से आप डिज़ाइन को कंप्लीट करोगे। मंडला टाइप का मैंने बनाया है और इस पर मैंने थोड़े डॉट्स बनाकर कंप्लीट किया है। अब यहाँ पे जो है मैं फेविकॉल की मदद से कुछ पर्ल चिपका कर इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर रही हूँ। तो देखिए हमारा फाइनल लुक जो है फर्स्ट दिए का कुछ इस तरीके का है। अब सेकंड वाले दिए को भी जो है मैं टेराकोटा चॉक पेंट का बेस दे रही हूँ। अब इस पे मैं ले रही हूँ जूट कॉर्ड और फेविकॉल की मदद से कुछ इस तरीके से मुझे मैं पूरा जो बाहरी साइड है दिया का मैं इस तरीके से कवर कर ले रही हूँ। अब देखिए कुछ इस तरीके का लुक आएगा। अब यहाँ पे मैं ग्लू लगाकर कुछ मिरर चिपका रही हूँ और मिरर से लगने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगने लग गया है। अब इस पे मैं बना रही हूँ वाइट एक्रेलिक से एक लोटस का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का। तो हमारा सेकंड दिया भी कंप्लीट है और ये वाला जो दिया है वो मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा लगा इसका लुक। आप इसे दो या तीन के सेट में बनाकर घर में सजा सकते हो। अब चलिए तीसरे दिए के लिए जो है मैंने अंदर में लिया है purple acrylic paint. Purple colour के एक्रेलिक पेंट से मैंने अंदर में पेंट किया है और बाहर के साइड में मैं ले रही हूँ पिंक कलर का एक्रेलिक पेंट और इस तरीके से मैंने पूरा इसे कर लिया है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ फेविकॉल लगाकर मैं यहाँ पे एक मिरर चिपकाया है मैंने सर्कुलर और इसके बाहरी के साइड में मैंने जो है ग्लू लगाकर इस तरीके से नग लगाया है और नग लगा के एक अच्छा सा फ्लोरल डिज़ाइन मैंने दिया है। इसी तरीके से मैंने बाहर के साइड में भी तीन फ्लावर बनाया है। सेंटर में मैंने लगाया है एक मिरर और बाहर के साइड में मैं नग लगाई हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे पर्पल कलर का भी नग का इस्तेमाल कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। अब यहाँ पे जो है मैं वाइट कलर के एक्रेलिक पेंट से यहाँ पे डॉट्स बना रही हूँ और डॉट बनाने के बाद जो है वाइट कलर का डॉट बनाने के बाद ये डिज़ाइन जो है और भी ज़्यादा खुल के बाहर आ रहा है और अच्छा लग रहा है।
सूखने के बाद सभी दियों पे वार्निश का कोट मारना ज़रूर, क्योंकि वार्निश से जो है दिया लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा और आपका एक्रेलिक पेंट जो है वो थोड़ा सा वाटर प्रूफ हो जाएगा। तो चलिए ये वाले दिए के लिए जो है मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। तो बाहर के साइड में मैंने एक कोट कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने डिज़ाइन बनाया है कुछ फ्लोरल, यहाँ पे लोटस टाइप का डिज़ाइन है। पूरा डिज़ाइन जो है आपको एंड में पता चल जाएगा। अंदर के साइड में भी मैंने एक लोटस फ्लावर बनाया है और उसे कुछ इस तरीके से सजा रही हूँ। ग्रीन कलर के एक्रेलिक पेंट से मैं डंडियाँ बना रही हूँ। आप चाहो तो ये काम जो है थ्री डी आउटलाइनर से कर सकते हो। अब यहाँ पे ग्रीन कलर के मैं नग से कुछ पत्तियों का डिज़ाइन दे रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे मिरर लगाकर भी कंप्लीट कर सकते हो। मिरर के साथ भी ये डिज़ाइन जो है बहुत ही अच्छा लगेगा। अब मैंने यहाँ पे जो है फ्लावर पे थोड़ा और डिज़ाइन दिया है और ब्लैक कलर के थ्री डी आउटलाइनर से कंप्लीट किया है डिज़ाइन को। अब ये जो है लास्ट वाला दिया, इसमें मैं ले रही हूँ येलो एक्रेलिक पेंट और इस तरीके से मैं सेंटर में येलो एक्रेलिक पेंट लगाकर मैं किनारे में जो है ऑरेंज कलर का ये एक्रेलिक पेंट को दोनों को मैं येलो और ऑरेंज को मिक्स करके जो है कुछ इस तरीके से मैंने पेंट किया है। बाहर के साइड में मैंने ऑरेंज पूरा पेंट करके कंप्लीट कर लिया है। अब अंदर के साइड में मैं येलो कलर का थ्री डी आउटलाइनर ले रही हूँ और उससे कुछ मेहंदी का डिज़ाइन जैसे बनाते हैं वैसे ही मैंने अंदर में पूरा इस स्पेस को कंप्लीट किया है। अंदर के साइड में मैं पूरा जो है लाइन से पूरा डिज़ाइन मैं बना के इसे फिल कर रही हूँ। अब देखिए बाहर के साइड में मैं ले रही हूँ रेड कलर का थ्री डी आउटलाइनर और इस पर मैं मेहंदी के डिज़ाइन से ही पूरा डिज़ाइन को कंप्लीट कर रही हूँ। आप चाहो तो कोई बॉर्डर बनाकर और इसमें साथ में थोड़े मिरर ऐड करके भी इसको बाहर के साइड को सजा सकते हो। देखिए हमारा जो दिया है उसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके का आया है। सभी दिए काफ़ी ज़्यादा बनाने में आसान है और देखने में काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगा है। सभी दो या चार के सेट में बनाकर आप गिफ्ट भी कर सकते हो या फिर दो या चार के सेट में बनाकर दिए को जो है आप टेबल के कॉर्नर पे या फिर किसी भी कैंडल होल्डर पर रख के भी सजा सकते हो। इसे रंगोली के साथ भी मैच कर सकते हो, कलर के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ऐसे ही दिया डेकोरेशन से रिलेटेड वीडियो और चाहिए तो आप comment में हमें लिख सकते हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Like कीजिएगा, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा subscribe कीजिएगा, ताकि ऐसे ही आर्ट एंड क्राफ्ट की वीडियो जो है मैं आपके लिए हमेशा लाती रहूँ। अभी तो दिवाली का सीज़न चल रहा है, तो दिवाली से डेकोरेशन से रिलेटेड वीडियोज़ जो हैं आपको मेरे चैनल पे हमेशा मिलती रहेगी। ऐसे ही अपना प्यार और जो सपोर्ट है वो हम पर बनाए रखिए और मैं आप लोग के लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ जो हैं लाती रहेंगी। Thanks for watching, love you all.